दोस्तो आज हम जानेगे कि आखिरकार काईटनिक डूबा तो डूबा लेकिन उसे समंदर से बाहर क्यों नहीं निकला गया दोस्तो 15 अप्रेल 1912 को ये अनोखा जहाज डूबा था इसके लगबाग 73 सालों बाद यानि 1985 में उसे ढूंडा गया लेकिन उसे ढूंडने के 35 सालों बाद भी इस जहाज को समंदर की गहराईयों से अभी तक निकाला नहीं जा सका है आज के हमारी इस वीडियो में हम टाइटनिक जहाज कैसे और क्यों डूबा था इसके वारे में बात नहीं करेंगे बलकि ये जहाज आज भी समंदर की गहराईयों से निकाला क्यों नहीं गया इस विशई पर बात करेंगे तो चलिए शुर करते हैं दोस्तों पूरी धर्ती का 71 प्रतिशत हिस्से में बानी और 29 प्रतिशत हिस्से में स्थाल भागे और इतने में हम इंसान बस्ती बसा कर अपने जिन्दगी गुजा रहे हैं हमारा समंदर इतना विशाल है जिसके आगे हमारी कलपना भी हार जाती है इन विशाल समंदर के नीचे हजारों रहस्य जगहे और चीजे हैं जिनके बारे में जानना किसी के लिए भी ना मुम्किने, इनी सब रहस्यों में से एक खाहनी है टाइटैनीक की, टाइटैनीक जहाज कैसे और क्यू डूबा था, इसके बारे में हम सब को थोड़ा बहुत पता तो जरूर है, और इस जानकारी के पीछे सबसे बड़ा हाथ है टाइटेनिक नाम की इस आइकोनिक मूवी का जो सब्सक्राइब को रिलिस हुई थी सब्सक्राइब को टाइटेनिक डूबने के पाद करीब 73 सालों तक विज्ञानिकों ने इसे ढूनने की जीतोड़ कोशिश की और कहीं सारे मिशन भी इसकी तलाश में किये गए लेकिन किसी टाइटेनिक को भी कोई सफलता हासिल नहीं हुई आखिरकार सन 1985 में एक आर्केलोजिस्ट और एक अमेरिकन नेवी ऑफिसर रॉबर्ट और बिल टाइटेनिक को ढूनने के मिशन पर निकल पड़े और उन्हें टाइटेनिक अभी कहा है और किस हालत में है इसके बारे में प परदा उठा जिसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया टाइटेनिक समंदर के 12,000 फीट गहरायों में डूबा था ओफिशल रिपोर्ट की मुदाबिक ये जहाज डूबने से पहले सही सलामत थी लेकिन जैसे जैसे टाइटेनिक समंदर की गहरायों में सबाते गई वैसे व लगने के वज़े से ये डूबा था खोजियों को जब जहाज का मलबा मिला तब उन्होंने ये पाया कि इसमें मौजूद बहुत सी चीज़े वैसे की वैसी ही है इस जहाज को बाहर निकालने की बहुत कोशुश की गई लेकिन शायद सब लोगी जानते थे कि इसे वापस बा जैसे निकाला जाता है टाइटेनिक को उस तरीके से निकाल पाना मुम्किन नहीं है क्योंकि ये दो हिस्सों में टूट का डूबा था लेकिन हाई-टेक सबमरीन और पावरफूल मैगनेटिक सिस्टम की मदद से शायद उसे निकालने की कोशिश की जा सके पर इन कामों में बहुत सारे मुश्किलों का सामना कन अपड़ेगा जिसमें सबसे पहला है टाइटेनिक का वजन जो करीब 1.43 लाख टन है जो बहुत ही जादा है और इसके बाद आता है पानी का दबाओ जो जहाज के वजन को और भी कई गुना बढ़ा देता है टाइटेनिक जिस जगह ड जरूरत पड़ेगी लेकिन विजनी का हच तक इतनी पावरफुल मैंगनेट या सबमरीन बना नहीं पाये है जो इतनी आसारी से इतनी गहराई से टाइटेनिक को बहार निकाल से शुरवात में विजनीकों के पास टाइटेनिक को बहार निकालने का कोई प्लान नहीं था इ यहां दोस्तों आपने बिल्कुल सई सुना पिंग पॉंग बॉल विग्यानिकों ने यह तरकीव लगाए कि वह डूबे टाइटेनिक जहाज में पिंग पॉंग बॉल भर देंगे ताकि यह बॉल उपर की तरफ दबाव डाले और ऐसे करके सब्मरीन या फिर बड़े मैंगन की मदद से जहाज को बहार निकालना मुम्किन हो लेकिन तब विग्यानिकों के दिमाग में यह बात नहीं आई कि यह पिंग पॉंग बॉल समंदर की गहरायों तक जाते ही पानी के दबाव से फट जाएंगे तब विग्यानिकों ने बड़े-बड़े बलून्स की मदद से इस काम को अंजाम देने की परिकल्पना की उन्होंने ये सुचा कि अगर हजारों लाखों बलून्स में हिलियम गैस भर कर इन बलून्स को जहाज से बान दिया जाएंगे तब ये बलून्स उपर की तरफ दबाव डालेंगे और ऐसे करके टाइटनिक को निकाला जा सकेगा लेकिन तब विग्यानिकों ने ये नहीं सुचा कि इतने गहरे पानी में इन बलून्स में हिलियम गैस कैसे भरी जाएगी और ये भी एक फ्लॉप आइडिया था आखिरकार विग्यानिकों ने ये तरकीब लगाई कि बर्फ की डेंसिटी पानी की तुलना में कम होती है और इसलिए बर्फ पानी में तैरता है उनने ये सोचा कि टाइटेनिक जिए जगा पर मौझूद है अगर किसी भी तरह उस जगा के पानी को बर्फ में तब्दिल कर दिया जाए तो ऐसे करने से जहाज पानी के ऊपर तक आ जाएगा एक रिसर्चेर्च ने ये बताया कि इसमें अधिक मात्रा में लिक्वीड नाइट्रोजन की जरूरत पड़ेगी और यह आइडिया बहुत ही कमाल का था लेकिन British Gas Company BOC के मताबिक इस प्रोजेक को अंजाम देने में करीब आधे मिल्लियन टन लिक्वीड नाइट्रोजन की अवश्चेक्ता और अंत में ये प्रोजेक्ट भी काम्याब नहीं हो सेका इसके बाद एक शिप बिल्डिंग कमपनी ने टाइटेनिक को निकालने का एक आइडिया दिया उनके मताबिक सबसे पहले टाइटेनिक पर जमी शेवाल और गंदगी को साफ करना पड़ेगा और इसके लिए एक पावरफुल वैक्यूम क्लीनर जैसे मशीन की जरूरत होगी इसके बाद एक मजबूत लोहे की मोटी तार से टाइटेनिक बोट से जोड़ दिया जाएगा और बागी का काम ये मशीन ही कर देगा और एक ऐसी सब्मरीन का जुगाड करना पड़ेगा जिसका टेंक गैस से फुल हो सिर्फ इतना ही नहीं बलकि इस प्रजेक्ट के लिए भारी मातरा में बिजली के आवश्यक्ता होगी रिसरसर्चों के मुताबिक इस प्रजेक्ट को अंजाम देने के लिए 20 मिलियन किलोवाट बिजली की जरूरत होगी और इस बिजली की उत्पादन के लिए एक पावर प्लांट की भी जरूरत है लेकिन समस्या ये थी कि समंदर की इस गहराई में पावर प्लांट कैसे बनाये जाए विज्यानिकों ने फ्लोटिंग पावर प्लांट बनाने की बारे में भी सोचा पर इतने गहराई में इलेक्ट्रिक वायर टिक नहीं पाएगी पानी के अधिक दबाव से ये फट जाएगी कैसे भी करके अगर इस प्रोजेक्ट को अंजाम दी भी दिया गया हो तो फिर भी ये प्रोजेक्ट काफी महंगी साबित होगी इसलिए इस प्रोजेक्ट को तुरंट बंद कर दिया गया बहुत से बड़ी कंपणियों ने इस प्रोजेक्ट को अंजाम देना चाहा लेकिन टाइटेनिक को बाहर निकालने में जितना खर्चा आता है उतने पैसे रिकवर कर पाना नामूम्किन है अगर कोई कंपणियों इसे निकाल कर म्यूजियम में रख भी दे तो भी इसमें किये एक खर्च को रिकवर करने में सौ साल से भी जादा का समय लेग जाएगा हलाकि इस दनों के जहाद से लोगों के इमोशन्स जुड़े हैं लेकिन फिर भी कोई कंपनी इतना बड़ा रिस्क लेना नहीं चाहती विग्यानकों के मताबिक बैक्टिरिया ने इसके मलबे को खोखला कर दिया है और आने वाले कुछ सालों में ये बैक्टिरिया टाइटनीक को पूरी तरह तहस नहस कर देंगे सिर्फ इतना ही नहीं टाइटनीक बहुत से समुद्रिक मचलियों का घर बन चुका है इसलिए युनेस्कों ने साल 2001 में टाइटनीक को अंडर वाटल कल्चरल हेरिटेज प्रोटेक्टेड साइट डिकलेर कर दिया है कहा जाता है कि इस जहाज को निकालने में जितना खार्च होगा उतने पैसे में दूसरी और भी बहतर जहाज खरीदी जा सकती है और कोई भी कंपनी ऐसे बेवकुफी करना भी नहीं चाहेगी वैसे तो इस जहाज को कभी समंदर की गहराईयों से बाहर नहीं निकाला जासे था और अगर यह जहाज ऐसे ही समंदर में आने वाले दिनों में भी तिका रहा तो हमारी आने वाली नसल भी इसकी रहस्य में तक और ऐसी और भी रोचक जानकारियों के लिए सब्सक्राइब करें हमारी यूटूब चैनल को और फेस्बूक पर फालो करें हमारे पेच को धन्रिबाद